शारोखान को डॉक्टरेट की डिग्री देना चाहता था जामिया, HRD ने रोका, बताईए ये वज़े हैं। साथ ही इसकी वज़े भी बताई है। मंत्राले की ओर से कहा गया है कि शारोखान को अन्य किसी दूसरी युनिवर्सिटी से पहले ही ये सम्मान मिल चुका है। ऐसे में दुबारा डिग्री देने का कोई ओप्चित्य नहीं है। ये खुलासा एक सूचना के अधिकार RTI के तह इत्मांगी गई जानकारी से हुआ है। एक्टर शारोखान के साथ ये उनिवर्सिटी को भी मानव संसाधान मंत्रा लेकी ओर से बड़ा जटका माना जा रहा है। बतादें कि दिल्ली से स्कूल कॉलेज की शिक्षा ग्रहन करने वाले शारोखान जामिया मीलिया इसलामिया में मास कमलुनिकेशन रिसर्च सेंटर के छात्र रहे हैं। यह अलग बात है कि युनिवर्सिटी के सख्त नेमों के चलते हुए अंतिम वर्ष फाइनल लियर की परिक्षा में नहीं बैठ पाए थे क्योंकि उनकी अनुपस्थती बेहत कम थी। यह भी जानकारी मिली है कि जामिया में मौस कमलुनिकेश के छात्र रहे शाहरोख खान खुद भी यह संबान लेने के लिए राजी हो गए थे और इसकी मंजूरी भी युनिवर्सिटी को दे दी थी। वहीं पूरी प्रक्रिया के तहित जब इस बारे में युनिवर्सिटी ने मानवसन साधान विकास HRD मंत्राले को मंजूरी के लिए खत लिखात प्रस्ताव को टुकरा दिया गया। सूचना के अधिकार के तहित इस संबंद में पूछे गए सवाल के जबाब युनिवर्सिटी ने बताया कि HRD मिनिस्ट्री ने इनकार कर दिया क्योंकि शाहरोख खान 2016 में मौलाना आजाद नैशनल उर्दू युनिवर्सिटी मनू से डिगरी ले चुके हैं। वहीं मानव संसाधान मंत्राले के अधिकारियों ने अनौप चारिक और पर कहा कि ऐसी डिगरी कई बार देने के संबंद में कोई निश्चित नियम नहीं है। लेकिन आम और पर दुबारा मानत कि नहीं दी जाती है।